bollywood में जहां खुद स्टार्स की दोस्ती मिसाल बन जाती है, तो वहीं कुछ ऐसे भी दोस्त इस इंडस्ट्री में हैं जिनकी दोस्ती का रंग समय के साथ गहरा होने की जगह फीका पड़ गया है। और ऐसी ही दोस्ती है अजय और एस आर के की। एक और जहां अजय की वाइफ काजोल हमेशा से ही एस आर के की करीबी रही हैं, वहीं दूसरी तरफ शाहरुख और अजय की दोस्ती कभी उस मकाम तक नहीं पहुंची कि किंग खान और काजोल के बीच की बॉन्डिंग की बराबरी कर सके। लेकिन फिर भी इनके बीच के रिश्ते ठीक ठाक ही थे, पर साल दो हज़ार बारह में सब कुछ बदल गया।
I like keeping quiet. I, uh, you know, I mind my own business. I do not um, have a problem with anybody in the industry. But that does not mean that I'm gonna keep quiet if you're gonna step on my foot.
अपनी अपनी फिल्म्स के रिलीज को लेकर इन दोनों ही स्टार्स के बीच आ गई कभी न भरने वाली दरार।
I had to, I had to react. I had to take action when, when, when it, uh, when I needed to. And, uh, uh, you know, I think sometimes, you know, there is people, people take silence as fear.
नौबत यहां तक आ गई कि अजय और एस आर के की इस लड़ाई में काजोल भी फंस गईं।
I had asked Kajol that if you're invited, you must go. And she wasn't very sure. And she was in a dilemma. But that dilemma was cleared very nicely by her not being invited. I want to say this on record, that she was not invited. As her husband, I'm making an announcement that she was not invited.
वहीं दूसरी ओर इस पूरे मसले पर एस आर के कंट्रोवर्सीज को अवॉइड करते नजर आए।
I think we all discussed this, uh, Katrina, Anushka, myself, Adi. I think it's unfair to ask anyone of anything. Everybody loves their films. Everybody loves their films uh, with the same importance that each one of us do. And I think it's absolutely all right for films to release. And uh, if uh, business is the parameter, inshallah, it'll do well for all of us.
खैर, दोनों एस आर के और अजय की फिल्म्स साथ में रिलीज हुई और हिट भी, और कुछ समय बाद ये भी माना जाने लगा कि इन स्टार्स के बीच अब सब कुछ ठीक हो गया है। और इसकी बड़ी वजह काजोल बनी, जो कि Shahrukh Khan के साथ फिर से फिल्म दिल वाले में काम कर रही हैं। फिल्म दिलवाले के सेट से खबरें भी आई कि यहां एस आर के और Ajay Devgan को साथ में लंच करते हुए देखा गया है। पर इस news के आने के थोड़े ही समय बाद Ajay Devgan ने एक बयान जारी किया, जिसके मुताबिक इस लंच के दौरान काजोल भी वहां मौजूद थीं, लेकिन काजोल के पिक्चर को क्रॉप कर दिया गया, जिसे लेकर अजय नाखुश दिखे। साफ है, अजय का ये रिएक्शन कुछ ना कहते हुए भी काफी कुछ कह जाता है। और अजय एस आर के के बीच कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसा जरूर है जो आज भी इन्हें दोस्ती का मुखौटा पहनने पर मजबूर कर देता है।